राष्ट्रप्रती द्रोपती मुर्मु की सुईकरती मिलने के बाद भारतिय न्याई सहिता 2023 अब कानून बन चुका है आने वाले समय में इसके नए प्रावधान इंडियन पीनल कोड यारी IPC के पुराने कानूनों की जगा ले लेंगे लेकिन इसके एक प्रावधान को लेकर अभी से विरोध शुरू हो गया है इस विरोध का कारण है हिट एंड रन का नया कानून नया कानून कहता है कि अगर सड़क दुरघटना में किसी की मौत हो जाती है और गारी चालक मौके से फरार हो जाता है तो उसे 10 साल की सजा हो सकती है और साथ ही जुर्माना भी भरना पड़ेगा वहीं कई राजियों में ट्रक चालक इस नय कानून का विरोध कर रहे है कुछ जगाहों से चक्का जाम, अराजकता और पुलिस की ओर से हलके बल का प्रियोग भी किया जा रहा है ऐसे में यह जानना जरूरी है कि हिट एंड रन को लेकर नया कानून क्या कहता है पुराना कानून क्या था, इसे लेकर विरोध क्यों हो रहा है और ट्रक ड्राइवरों का यह विरोध कितना जायज है बता दें अगर किसी गाड़ी की टकर के बार ड्राइवर मौके से फरार हो जाता है तो उन मामलों को हिट एंड रन केस माना जाता है हिट एंड रन मामलें में कई बार घायल शक्स को अगर समय रहते अस्पताल पहुचाने या प्रात्मिक इलाज मिलने पर बचाया भी जा सकता है पुराने कानून के मुताबिक हिट एंड रन केस में दो साल की सजा का प्रावधान था और जामानत भी मिल जाती थी क्या कहता है नया नियम कहता है कि अगर सड़क दुरघटना के बाद गाड़ी चालक पुलिस को टक्कर की सूचना दिये बिना मौके से फरार होता है तो उसे 10 साल की जेल और जुर्माना देना पड़ेगा वहीं कई राज्यों में ट्रक ड्राईवर इसका विरौध कर रहे हैं मध्यप्रदेश, चठिशगड, महराष्ट, दिल्ली, हरियाना, उत्तरप्रदेश, बिहार समेत कई राज्यों में ट्रक ड्राईवर उन्हें हरताल और चक का जाम कर दिया है इसके अलावा बस, टैक्सी और आटो चालक भी इसका विरोध कर रहे हैं क्योंकि नए नियम निजी वाहन चालकों पर भी समान रूप से लागू होंगे सक्त किया गया कानून आंक्डों पर नजर डाले तो नए कानून की सक्ती का कारण समझ आता है सरकारी आंक्डे बताते हैं कि हिट एंडरन के मामलों में हर साल 50,000 लोग जान गवाते हैं लेकिन विरोध करने वाले ड्राइवरों का तरक है कि टकर के बाद अगर वे भागते हैं तो उन्हें नए कानून के तहत सक्त सजा मिलेगी और अगर वे रुखते हैं तो मौके पर मौझूद भीड उन पर हमला कर सकती है अक्सर सडक दुर्घटना के मामलों में मौके पर मौझूद भीड उग्र हो जाती है और गाड़ी चालक पर हमला कर देती है कहीं बार यह हिंसक भीर सिर्फ पिटाई तक नहीं रुपती और मामला मॉब लीचिंग का रूप ले लेता है हलांकि नए कानून में ड्राइवरों को कुछ मामलों में राहत भी मिलेगी अगर गाड़ी से टकराने वाला शक्स गलत तरीके से सड़क को पार करता है या गाड़ी के सामने आ जाता है तो ड्राइवर को अधिकतम पांच साल की सजा और जुर्माना भरना पड़ेगा लेकिन अगर टकर गलत धंग से गाड़ी चलाने की वज़े से होती है तो ड्राइवर को 10 साल जेल की सजा काटनी होगी